भ्रष्टाचार के आरोप में मुजफ्फरनगर के जिला पूर्ति अधिकारी बीके शुक्ला को गिरफ्तार किया गया है और यह जानकारी सहारनपुर के एसएसपी आकाश तोमर ने दी है। उन्होंने बताया है कि डीएफओ के खिलाफ भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम 1988 के तहत एफआईआर दर्ज की गई है और अब उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। इससे पहले भ्रष्टाचार के मामले में पूर्व जिला आपूर्ति कार्यालय में काम करने वाले श्रीराम कन्नौजिया को भी गिरफ्तार किया गया था। बता दें कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन का पेट्रोल-डीजल चोरी करने के मामले में DSO के ड्राइवर को भी गिरफ्तार किया गया है। उन पर आरोप है कि वह तेल चोरी करके बेचने वालों से 30,000 रुपए हर महीने लेते थे। वहीं एसएसपी आकाश तोमर ने बताया है कि पानीपत रिफाइनरी से पाइपलाइन के राष्ट्रीय सुरक्षा आर्थिक तंत्र को निशाना बनाने वाले गिरोह के 12 सदस्यों को भी गिरफ्तार किया गया है और आरोप है कि सभी ने पिछले 2 सालों में वेस्ट यूपी और उत्तराखंड से 16 घटनाओं को अंजाम देकर 1 लाख लीटर डीजल और पेट्रोल की चोरी की है। वहीं इस पूरे मामले पर मुजफ्फरनगर के सिटी एसपी ने एक बयान जारी किया है।
अभी कुछ दिन पहले थाना सरसावां क्षेत्र में एक गैंग पकड़ा गया था, जो IOC की जो भूमिगत पाइपलाइन है उससे डीजल और पेट्रोल पंप की चोरी कर रहा था। उस गैंग ने पूछताछ के दौरान बताया था कि उसमें कुछ अधिकारी भी शामिल हैं, जहां पे ये जो चोरी के तेल वो बेचता है, ऐसे पेट्रोल पंप पे बेचता है जिनके लाइसेंस निरस्त हो चुके हैं, और उसमें एक अधिकारी की भूमिका भी संदिग्ध पाई गई थी। उनके बयानों में बात आया कि उनको कुछ पैसे देकर वो ये काम कर रहे हैं, इस षड्यंत्र में वो शामिल हैं। और इस आधार पे जो एक DSO थे बीके शुक्ला, जनपद मुजफ्फरनगर में, उनको गिरफ्तार किया गया है। 12 लोग पहले इस गैंग में भेजे गए थे, अभी इनकी गिरफ्तारी हुई है। एक और प्रीतम जो उसमें उस दिन वांछित था उसको भी गिरफ्तार किया गया। अब तक इसमें 14 गिरफ्तारियां हो चुकी है। उक्त DSO के बारे में भी जानकारी हुई कि ये 2015 में पहले थाना सदर बाजार क्षेत्र जनपद शाहजहाँपुर से भी प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट में गए थे। यहाँ भी प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के तहत भी कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। इस संबंध में आवश्यक कार्रवाई की जा रही है।
देश और दुनिया की ताज़ा खबरों के लिए cobrapost hindi को सब्सक्राइब करें और अलर्ट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। और हाँ दोस्तों, साथ ही हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिए।